ख्रमा कीचिये भगवान, आप इतनी शांती से ये नहीं देख सकतें, मनुश्यों को पैसे से अधिक और क्या चाहिए? उसे आप जितना पैसा देंगे, मनुश्य उतना ही ज्यादा खुश रहेगा. नहीं देवी, अभी भी मैं तुमसे सहमत नहीं हूँ. नारायन, नारायन, क्या समस्या है भगवन? देवी लक्ष्मी व्यथित दिखाई दे रही हैं. आईए नारद, आप ही न्याय कीजिए. देवी लक्ष्मी कह रही हैं, मनुश्य सिर्फ धन पाकर जी सकता है, खिन्तु इस बात से हम सहमत नहीं हैं. आप क्या कहना चाहोगे? मैं? मैं तो आपका विनम्र भग्त हूँ. क्यों न हम ये प्रयोग मनुश्य पर करके ही जांच कर लें? तुम्हारे पास हमेशा ही सही हल होता है. किन्तु किस पर प्रयोग करेंगे? ये मैं बताती हूँ प्रभू. मेरे सबसे अच्छे भग्त पर जिसका नाम है मदनलाल. हलो, कौन? मदनलाल जी. क्षमा चाहता हूँ, वो अगले एक घंटे तक नहीं मिल सकते. क्यों? क्या वो बाहर कए हैं? नहीं सर, वो तो नहा रहे हैं. एक घंटा नहाएंगे? वो पानी का कितना दुरूप्योग करते हैं? पानी? नहीं नहीं. मेरे साहब तो सोने के सिक्कों से नहाते हैं सर. और उन्हें व्यावधान पसंद नहीं है. कौन है वहाँ? आपको पता नहीं समय व्यावधान मुझे बिल्कुल पसंद नहीं. ठीक है? अंदर आओ. श्री, मेरी प्यारी बच्ची, आओ मेरी प्यारी. तो कब जा रही हो तुम पिक्निक के लिए? प्रशिक्षर पिताजी, पूरी क्लास जा रही है. मैं भी अभी जा रही हूँ. मैं तो बाई कहने आई थी. हाँ, ठीक है. तुम चाहे जो कहो. लेकिन मुझे तुम्हारी याद आएगी. तुम अपना ध्यान रखोगी न? पिताजी, दो दिन की तो बात है. मैं बहुत जल्दी लोटाऊंगी. वो तो तुम्हारे लिए मुझे से पूछो. बस दो चीज़े मुझे आनन्दित करती हैं. एक तुम और दूसरी लक्षमी. श्रीमंत मदल्लाल, मेरे अच्छे भक्त. तुम्हारी साधना से मैं प्रसन न हुई हूँ. मैं तुम्हें वर्दान देना चाहती हूँ. बताओ, तुम्हें वर्दान में क्या चाहिए? हे देवी मा, मैं और ज्यादा क्या चाहूँगा सिवाए तुम्हारी साधना के. मेरी एक ही मनों कामना है कि मैं जिसको भी छूलूँ, वो सोना हो जाए. तथा आस तू. ओ, शुक्रिया देवी, शुक्रिया, मैं पृत्वी का सबसे खुश नसीब इनसान बनूँगा. क्या बात है देवी? ये खुशी किस बात की? ओ, मेरे आनन का कारण बताती हूँ. मुझे लगता है आप चुनोती हार गए हैं प्रभू. जरा देखिये तो मदल्लाल को, मेरे भक्त को. मैंने अभी उसे वर्दान दिया है. वो जिसे भी छुएगा, वो सुना बन जाएगा. वो आनन से फूला नहीं समा रहा है. ओ, बेचारा मनुश्य, वो जानता नहीं कितने दुख उसकी राह देख रहे हैं. आप ऐसा क्यूं कह रहे हैं? इसमें क्या गलत है? आपने ये खेल शुरू किया है, देवी. अब आप ही देखिये इसका क्या परिणाम होता है? जिसे भी मैं छूँगा, वो सोना बन जाएगा. ला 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 ला. वाओ, वाओ, वाओ. मुझे यकिनी हो रहा. मैं पूरी दुनिया में सबसे अमीर हो जाओंगा. मेरी संपत्ति कुबेर जितनी हो जाएगी. वाओ. क्या तुमने वो देखा? देवी मा लक्षमी ने मुझे वर्दान दिया है. कि जिसे भी मैं छूँँगा, सोना हो जाएगा. अब मेरे जीवन में फिर कभी दुख नहीं आएगा. लेकिन इस समय मुझे पहुत भूख लगी है. जाके कुछ खाना ले आओ, समझे? अब खाना परोसु मेरे इमान दार नौकर. इसे तो देख कर ही मेरे मुझे पानी आ रहा है. हे भगवान! हे भगवान! हे भगवान! चिन्ता मत कीजिए मालिक, मैं खिलाता हूँ आपको. तुम खिलाओगे? मैं तुम्हारा शुक्रिया कैसे अदा करूँगा? हे भगवान! मैं बहुत भूखा हूँ. अब मैं क्या करूँ ना बूद पानी पी सकता हूँ और ना खा सकता हूँ. क्या हूँ पिता जी? ये सब क्या हो रहा है? लगता है जैसे आप रो रहे हैं. चिन्ता मत करो मेरी बच्ची. अब तुम आ गई हो. सब ठीक हो जाएगा. ये भगवान! ये मेरे भगवान! ये देवी लक्ष्मी! मैंने तु नजनी क्या क्या सोचा था ये वर्दान पाते समय. मैंने सब को दिया है. वो सब चीजे जिसे मैं चाहता था. मैं भूका हो और खा नहीं सकता. दया करो! दया करो मा और मुझसे अपना ये वर्दान वापस ले लो. तुम्हें नहीं लगता तुम्हारा भक्त मदनलाल तुम्हें पुकार रहा है? और वो आनंदी भी नहीं दिख रहा. कहिए देवी. हे भगवान, बंद कीजिए ये खेल खेलना. आप सब जानते हैं कि ये ऐसे ही हो गया. वो मेरी गलती थी जो मैं सत्य नहीं देख पाई. मैं गलत थी. संपत्ती, सब कुछ होकर भी मनुश्य के लिए महत्वपूर्ण नहीं है, जो उसे आनंदित करे. अब कुपा करके शमा कीजिए और मेरे दुखी भक्त मदनलाल की मदद कीजिए प्रभू. मैं खुश हूँ. आखिर आप ये सच जान गई. मदनलाल की चिंता मत कीजिए. कल जब वो नीन से उठेगा, तो सोचेगा कि उसने एक असंभाव सपना देखा. आओ मेरी प्यारी, अच्छा लगा तुम्हें देखकर, तुम वापस कब आई? ओ पापा, मैंने कहा था ना क्या आप मुझे याद नहीं करेंगे, लेकिन आप इतनी देर तक बिस्तर में कैसे लेटे हैं? ओ, मैं एक अनोखे सपने को सच्चा होते देख रहा था. देवी लक्ष्मी ने वरदान दिया कि मैं जिस चीज को छूँँगा, वो सोना हो जाएगी. सोचो, अगर ये सच में होता तो कितना अच्छा होता? क्या सच मोच? आज चरिया पिता जी.